Hello and welcome back in another video of Management Functions and Behavior. तो दोस्तों, इस वीडियो में हम फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट के बारे में बात करेंगे और इनसे संबंधित 12 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट क्या-क्या इसमें स्टेप्स होते हैं, इन शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद हम डायरेक्ट प्रश्नों पर चलते हैं। तो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट की बात की जाए तो यहाँ पर पांच फंक्शंस जो आपको याद रखने हैं, ये पांच स्टेप होते हैं फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में। पहला स्टेप होता है प्लानिंग। पहला स्टेप प्लानिंग। प्लानिंग का मतलब हो गया फोरकास्टिंग या गोल सेटिंग। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है वो पास्ट को अपना एनालाइज करके फ्यूचर के लिए कुछ न कुछ फोरकास्ट करता है, एक गोल सेट करता है, तो उसको हम लोग प्लानिंग कहते हैं। अब प्लानिंग से एक क्वेश्चन ये आता है कि प्लानिंग क्या सिर्फ टॉप लेवल मैनेजमेंट द्वारा की जाती है? ऐसा बिल्कुल नहीं है। प्लानिंग जो है वो चाहे टॉप लेवल मैनेजमेंट हो, चाहे मिड लेवल हो और चाहे लोअर लेवल हो, हर लेवल पर प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है। टॉप लेवल पे जहाँ पर स्ट्रेटजीज को फार्मूलेट किया जाता है, पॉलिसीज को फार्मूलेट किया जाता है, वहाँ पर प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है। मिडिल लेवल पर जो कि हमारा ऑपरेशनल लेवल होता है तो उस पर भी प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है। तो हर लेवल पर प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि प्लानिंग सिर्फ टॉप लेवल मैनेजमेंट के द्वारा की जाती है। तो प्लानिंग का मतलब हो गया फोरकास्टिंग या गोल सेटिंग भी कह सकते हैं। Second step functions of management में होता है ऑर्गेनाइजिंग। ऑर्गेनाइजिंग का मतलब होता है जो भी रिसोर्सेज हैं, एक ऑर्गेनाइजेशन के पर्सपेक्टिव से देखें तो थ्री मेन एलिमेंट होते हैं, मैन पावर, मटीरियल और मनी। अब इन रिसोर्सेज को किस तरीके से इफेक्टिव वे में इनको यूटिलाइज किया जा सके जिससे कि मैक्सिमम आउटपुट मिल सके, तो इसी को हम लोग कहते हैं ऑर्गेनाइजिंग। ठीक है, तो सेकेंड स्टेप जो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में होता है वो ऑर्गेनाइजिंग होता है। एंड थर्ड स्टेप की बात करें तो इसको कहते हैं स्टाफिंग। स्टाफिंग का मतलब क्या होता है? स्टाफिंग का मतलब होता है कि recruiting right people for the right position at the right time. आप समझ रहे हैं ना? तो स्टाफिंग में रिक्रूटिंग, सिलेक्शन, ट्रेनिंग, इनको जो है इंक्लूड किया जा सकता है, किया जाता है कि किस तरीके से जो एक राइट पोजीशन के लिए एक राइट पीपल और राइट टाइम पे उसको रिक्रूट किया जा सके। और किसी भी कंपनी की ग्रोथ के लिए जो एम्प्लॉय होते हैं वो एक मेन रोल प्ले करते हैं। तो ये स्टाफिंग के अंतर्गत आएगा रिक्रूटिंग, सिलेक्शन, ट्रेनिंग। ठीक है, अब नेक्स्ट स्टेप देखिए, चौथा स्टेप होता है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग का मतलब क्या होता है? गाइडिंग, मोटिवेटिंग, सुपरवाइजिंग। तो ये जो है डायरेक्टिंग के अंतर्गत आते हैं, कि जो भी एम्प्लॉय है उसको गाइड किया जाए, मोटिवेट किया जाए और उसको सुपरवाइज किया जाए। अब कंट्रोलिंग की बात करें तो कंट्रोलिंग में आता है take corrective actions if performance is not in accordance with the planned objective. इसमें कंट्रोलिंग में क्या होता है कि जो भी हमने शुरुआत में प्लान बनाया है, लास्ट में हम उसको एनालाइज करेंगे कि देखेंगे कि जो हमारा जो प्लान बनाया था वो कहीं डेविएट तो नहीं कर रहा है जो हम अचीव कर रहे हैं। जो भी डेविएशन अगर कुछ आ रहा है तो उसी को जो है कंट्रोलिंग में हम लोग शामिल करते हैं। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है उसके जो मैनेजमेंट फ़ंक्शंस होते हैं वो यही पाँच फ़ंक्शंस आपको याद रखने हैं। मैंने पहले क्या बताया, प्लानिंग, दूसरा ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजिंग, तीसरा स्टाफिंग, चौथा डायरेक्टिंग और पांचवा कंट्रोलिंग। यही मेन जो है पाँच जो है फ़ंक्शंस होते हैं किसी भी मैनेजमेंट के। तो आपको इस तरीके से मैंने शॉर्ट में आपको बता दिया। चलिए हम अब सवालों की तरफ़ पढ़ते हैं और आज के जो भी सवाल हैं वो मैंने सिर्फ प्लानिंग से लिए हैं, क्योंकि ये एक हमको ब्रॉडली पढ़ना है, ऐसा तो नहीं शॉर्ट में पढ़ना है, क्योंकि एक पूरा यूनिट है मैनेजमेंट फ़ंक्शंस एंड बिहेवियर। तो बिहेवियर में हम काफ़ी चीज़ों को पढ़ चुके हैं, जैसे मोटिवेशन हो गया, थ्योरी हो गई ऑर्गेनाइजेशन की, अभी लीडरशिप की थ्योरी बाकी है तो हम उनको आगे पढ़ेंगे। तो इसमें सिर्फ हमने कवर किए हैं प्लानिंग के क्वेश्चन, किसके, प्लानिंग के, ठीक है। तो पहला जो स्टेप होता है फ़ंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में वो होता है प्लानिंग। अब सेकेंड स्टेप क्या होता है, सेकेंड स्टेप ऑर्गेनाइजिंग होता है। तो सेकेंड वीडियो में, इसके बाद वीडियो में जो भी क्वेश्चन होंगे वो ऑर्गेनाइजिंग के होंगे और उसके बाद स्टाफिंग के होंगे। इस तरीके से जो पाँच स्टेप हैं, जो पाँच फ़ंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट हैं, उनसे हम अलग-अलग वीडियो में सवालों को डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो में प्लानिंग के क्वेश्चंस को देख लीजिए। तो ये लिस्ट दिया है, इसको मैचिंग कर दीजिए, जो अभी मैंने बताया है वो आपको समझ में आ गया होगा। प्लानिंग में हम लोग क्या करते हैं, तो प्लानिंग में आप देख लीजिए क्या इसमें देखिए, प्लानिंग में क्या करते हैं, फोरकास्टिंग करते हैं, गोल सेटिंग करते हैं। स्टाफिंग में क्या करते हैं, स्टाफिंग में देखिए ट्रेनिंग करते हैं, सिलेक्शन करते हैं, रिक्रूटमेंट करते हैं, ठीक है। डायरेक्टिंग में क्या करते हैं, डायरेक्टिंग में हम मोटिवेट करते हैं एम्प्लॉय को, गाइड करते हैं, सुपरवाइज करते हैं। कंट्रोलिंग में इवेलुएट करते हैं, जो भी हमने प्लान सेट किया था अब उसको हम एक्चुअल जो उससे आउटकम मिल रहा है उसको देख के हम एवेल्युएट करेंगे कि कहीं डेविएशन तो नहीं है, अगर डेविएशन है तो क्यों है, उस बारे में हम बात करते हैं कंट्रोलिंग के अंदर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है study the following statements and mark your answer according to the answer code given below. तो ये आपको इसमें से देखिए कौन कौन से सही हैं वो आपको बताने हैं स्टेटमेंट। तो पहला स्टेटमेंट है planning is the first function of management. बिल्कुल अभी मैंने बताया, पहला प्लानिंग होता है, दूसरा ऑर्गेनाइजिंग, तीसरा स्टाफिंग, चौथा डायरेक्टिंग, पांचवा कंट्रोलिंग। तो planning is the first function of management होता है, बिल्कुल सही बात है। सेकेंड है planning provides a basis for organising. बिल्कुल ये भी सही बात है, क्योंकि पहला जो होता है फ़ंक्शन किसी भी मैनेजमेंट का वो प्लानिंग होता है। दूसरा फ़ंक्शन क्या होता है, ऑर्गेनाइजिंग होता है। और जो प्लानिंग जो है वो ऑर्गेनाइजिंग के लिए एक बेस प्रोवाइड करता है, एक बेसिस प्रोवाइड करता है। तो सेकेंड स्टेटमेंट कह रहा है planning provides a basis for organising, बिल्कुल सही बात है। तो फर्स्ट और सेकेंड सही हो चुके हैं।
अब नेक्स्ट देखिए statement, planning does not involve decision making, ये गलत हो गया। ऐसा तो होता ही नहीं है कि जो डिसीजन मेकिंग है, डिसीजन मेकिंग में प्लानिंग का कोई रोल नहीं होता है। तो planning must involve in decision making, planning involve होती है डिसीजन मेकिंग में। कोई भी डिसीजन लेते हैं, कोई भी डिसीजन लेने के लिए आपको प्लानिंग की ज़रूरत पड़ती है। आप समझ रहे होंगे चीज़ों को। फोर्थ स्टेटमेंट कह रहा है planning is a static function, ये भी बिल्कुल गलत है। प्लानिंग स्टैटिक फंक्शन नहीं होता, ये फ्लेक्सिबल होता है। तो यहाँ से सिर्फ दो स्टेटमेंट आपके सही हो रहे हैं, planning is the first function of management and planning provides a basis for organising. तो यही आपके आंसर हो जाएंगे यहाँ से, फर्स्ट और सेकंड जो है स्टेटमेंट आपके सही है। चलिए नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्लानिंग is a process. तो planning is a goal oriented process, बिल्कुल सही बात है। शुरुआत में हम लोग बात कर चुके हैं कि प्लानिंग में क्या होता है कि एक गोल बनाते हैं, फोरकास्ट करते हैं, यही सब चीज़ें प्लानिंग में आती हैं। तो planning is a flexible process, बिल्कुल फ्लेक्सिबल प्रोसेस होती है। इससे पहले वाले अभी हमने स्टेटमेंट में देखा है प्लानिंग में, जिसमें उसमें आपको स्टेटमेंट दिया था कि प्लानिंग जो है स्टैटिक फंक्शन होता है, नहीं फ्लेक्सिबल होता है। टाइम बाउंड होती है planning, planning is a time bound process होता है, बिल्कुल सही बात है, यानी कि ऑल ऑफ the above जो है इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, planning job requirement has which of the following sequences. अब जॉब रिक्वायरमेंट की आपको प्लानिंग करनी है तो इसके लिए कौन सा सीक्वेंस फॉलो करना चाहिए, ये इसमें आपसे पूछा गया है। तो किसी भी जॉब रिक्वायरमेंट के लिए सबसे पहला काम क्या होता है कि जॉब का इन्फॉर्मेशन देना, तभी तो सबको पता चलेगा जॉब के बारे में। तो सबसे पहला जो स्टेप होता है जॉब इन्फॉर्मेशन, उसके बाद सेकेंड स्टेप होता है जॉब डिस्क्रिप्शन, जेडी जिसको बोलते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन में ये सब चीज़ें मेंशन होती हैं, रोल कौन से रोल पे आपको रिक्रूट किया जा रहा है, क्या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहेगी और क्या जो है क्वालिफिकेशंस उस रोल के लिए चाहिए। तो ये सब जेडी में होता है जॉब डिस्क्रिप्शन में। और थर्ड स्टेप होता है जॉब एवेल्यूएशन, उसके बाद जॉब का एवेल्यूएशन करते हैं। तो यही आपका आंसर आ जाएगा। प्लानिंग अगर कर रहे हैं कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जॉब रिक्वायरमेंट के लिए प्लानिंग कर रहा है तो पहले जॉब इन्फॉर्मेशन देना होगा, फिर job description and third is job का इवेल्युएशन। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है which among the following is not a business forecasting technique. तो इनमें से कौन सा जो है बिजनेस फोरकास्टिंग टेक्निक नहीं है, क्योंकि forecasting is a part of planning. Forecasting ही एक प्लानिंग ही आप उसको कह सकते हैं, क्योंकि प्लानिंग में फोरकास्टिंग ही तो कोई ऑर्गेनाइजेशन करता है, अपने पास्ट को एनालाइज करता है और उसी बेस पर फ्यूचर को फोरकास्ट करता है। ठीक है, तो बजटिंग बिल्कुल बिजनेस फोरकास्टिंग की टेक्निक है, प्रॉफिट प्लानिंग भी टेक्निक है, डिटरमाइनिंग द कॉस्ट स्टैंडर्ड ये भी टेक्निक है, बट ये ऑप्शन डी है प्रेजेंटिंग फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ये जो है बिजनेस फोरकास्टिंग की टेक्निक नहीं है। अब ये तीन टेक्निक्स यहाँ पर दी गई हैं बिजनेस फोरकास्टिंग की, इसके अलावा भी आपको याद होंगी, बहुत सी होती हैं, कुछ क्वांटिटिव टेक्निक्स होती हैं जिनसे बिजनेस को फोरकास्ट किया जाता है, जैसे time series analysis, regression analysis, econometrics method, opinion poll, factors listing method, determining the cost standard, profit planning, budgeting. तो ये सभी टेक्निक होती हैं जिनके द्वारा बिजनेस को फोरकास्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, in management policy formulation is a part of. तो policy formulation is a part of planning, we are already discuss this point. तो जो पॉलिसी फार्मूलेशन है प्लानिंग का ही एक पार्ट है। चलिए आगे देखिए, अगला है according to a plan is a trap laid to capture the future. तो ये किसके द्वारा ये दिया गया, आप ध्यान से इसको याद कर लीजिएगा, ये क्वेश्चन आने के चांस हैं। अकॉर्डिंग टू इस यूनिट की मैं बात कर रहा हूँ जो यूनिट हमारी चल रही है मैनेजमेंट Functions and Behavior, तो इसको आप ध्यान से याद कर लेना। ये जो है a plan is a trap laid to capture the future, तो ये जो है एलन के द्वारा कहा गया था। एलन ने ये कहा है कि जो नियोजन है वो भविष्य को पकड़ने के लिए बनाया गया एक पिंजरा है, जिसको हिंदी में कहें। ठीक है, तो चलिए अगला सवाल देखिए। अगला है succession planning is more relevant to. तो सक्सेशन प्लानिंग हमेशा जो है टॉप लेवल मैनेजमेंट का जो है एक रेलिवेंट होती है, टॉप लेवल के लिए रिलीवेंट होती है हमेशा सक्सेशन प्लानिंग की बात की जाए तो यहाँ से यही आपका आंसर हो जाएगा टॉप लेवल। ठीक है, तो चलिए अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है planning is an activity which is always confines to top management all levels. तो इसको मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ कि प्लानिंग जो है, प्लानिंग ऐसा नहीं कि सिर्फ टॉप मैनेजमेंट के द्वारा की जाती है, वो हर लेवल पे की जाती है, तो चाहे टॉप लेवल की बात की जाए, चाहे मिडिल लेवल की बात की जाए, चाहे लोअर लेवल की बात की जाए, समझ रहे हैं ना। तो ये परवेसिव टू ऑल लेवल्स, सभी स्तरों पर व्यापक, तो ये इसका आंसर होगा। मैं शुरुआत में ही बता चुका हूँ प्लानिंग कोई टॉप लेवल मैनेजमेंट का काम नहीं है, हर लेवल पे जो है प्लानिंग की जाती है। टॉप लेवल पे जो मैनेजमेंट प्लानिंग करता है वो फोरकास्टिंग करते हैं, स्ट्रेटजी बनाते हैं, ठीक है ना, पॉलिसी को फॉर्मुलेट करते हैं, और उन्हीं पॉलिसी को एग्जीक्यूट करने के लिए जो हमारा मिडिल लेवल होता है वो भी अपनी प्लानिंग अपने हिसाब से बनाता है। तो प्लानिंग जो है हर लेवल पर बनाई जाती है, ये कोई टॉप लेवल टॉप मैनेजमेंट का काम नहीं है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which of the following principle serves as a warning to organisations not to take the selection and promotion process lightly. तो उस प्रिंसिपल को आपसे पूछा गया है कि वो कौन सा प्रिंसिपल है जिसमें यह बताया गया है कि organisation not to take the selection and promotion process lightly, कि ऑर्गेनाइजेशन को जो सिलेक्शन और प्रमोशन का जो प्रोसेस है लाइटली नहीं लेना चाहिए। तो पीटर का प्रिंसिपल है, आपको ध्यान रखना है पीटर प्रिंसिपल। पीटर प्रिंसिपल ये कहता है कि ऑर्गेनाइजेशन को सिलेक्शन और प्रमोशन का जो प्रोसेस होता है एक क्रूशियल प्रोसेस होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए, ये पीटर प्रिंसिपल कहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है which function of management do not exist without planning. तो यहाँ पे पूछा गया है कि मैनेजमेंट फंक्शंस की बात की जाइए कि do not exist without planning. तो ऑप्शन जो है D is the right answer of this question. Controlling is not exist without planning. तो यही इसका आंसर आ जाएगा। कंट्रोलिंग के लिए प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, without planning controlling doesn't exist. तो नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट दिया है planning, organising, directing and controlling are the. तो ये मैनेजमेंट पे फंक्शंस हैं, तो यहाँ से डायरेक्ट आप लगा दीजिए, ये तो शुरुआत में मैं बता चुका हूँ। प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग, एक और होता है स्टाफिंग। तो ये फाइव स्टेप्स होते हैं जो फंक्शंस ऑफ मैनेजमेंट में आते हैं। तो इस वीडियो में हमने ट्वेल्व क्वेश्चंस को आपको बताया है जो कि सारे के सारे प्लानिंग से संबंधित थे। सभी क्वेश्चंस को मैंने प्लानिंग से लिया था। नेक्स्ट में आएगा आपका ऑर्गेनाइजिंग से, उसके बाद स्टाफिंग से, उसके बाद डायरेक्टिंग, कंट्रोलिंग। इस तरीके से आपको इसको प्रश्नों को देखना है, क्योंकि हमको ब्रॉड वे में पढ़ना है, एक यूनिट के रूप में पढ़ना है, इन शॉर्ट में आपको इसको पढ़ना नहीं है। तो आप लोग पढ़ते रहिए और अपना जो फीडबैक हमें कमेंट बॉक्स में बताते रहिए कि इस तरीके की हमें भी जो है यहाँ कंट्रोलिंग करें, किस तरीके से इवेलुएट करें, एनालाइज करें। तो इन सब चीज़ों को आप बताते रहिए कमेंट बॉक्स में। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इस वीडियो में इतना ही। Thank you and thanks for watching.